अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं Aftab Hassan और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज की वीडियो हमारी बहुत ही इंटरेस्टिंग है क्योंकि आज हम बात करने वाले हैं affiliate article design करने के बारे में, किस तरह से आप affiliate article को डिज़ाइन कर सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे राइटिंग के बारे में कि आपने कंटेंट लिखना कैसे है जो कि एफिलिएट कंटेंट होगा, कि अगर आप टॉप टेन बेस्ट कैमरास के बारे में लिख रहे हैं या किसी भी टॉपिक के ऊपर टॉप टेन प्रोडक्ट्स के ऊपर लिख रहे हैं तो किस तरह से आप उन्हें लिखेंगे, रिव्यूज़ किस तरह से लिखेंगे और एंड में बाइंग गाइड किस तरह से देंगे और पूरा आर्टिकल हम कंक्लूड करके देखेंगे। तो ये होगा हमारा नेक्स्ट टॉपिक। आज मैं आपको बताऊंगा कि आप affiliate article को डिज़ाइन किस तरह से करेंगे, क्योंकि अगर आपका आर्टिकल कैची नहीं होगा, मतलब उसके अंदर इमेजेस वगैरह और बटन्स वगैरह आप किस तरह से ऐड करेंगे, उसके बाद प्रोज एंड कॉन्स किस तरह से ऐड करेंगे और पूरा जो एक आपके आर्टिकल का स्ट्रक्चर होता है वो आप किस तरह से डिज़ाइन करेंगे, वो हम आज की इस वीडियो के अंदर बात करेंगे। मैं आपको सिर्फ बताऊंगा नहीं, थ्योरी नहीं बताऊंगा, मैं आपको प्रैक्टिकल करके बताऊंगा कि किस तरह से आप सब कुछ WordPress के अंदर कर सकते हैं और ताकि आपकी कोई भी कन्फ्यूजन ना रहे और जितने भी रिलेटेड वो आपके क्वेश्चन हैं उनको मैं आंसर करूंगा। और उसके बाद आगे के हमारे फेजेस बहुत ही इंटरेस्टिंग आ रहे हैं जिसके अंदर एसईओ है कि किस तरह से आपने अपनी पोस्ट को ऑप्टिमाइज़ करना है, ऑन पेज एसईओ किस तरह से करनी है और ऑब्वियसली आगे फिर ऑफ पेज एसईओ वगैरह हमारे पास आएंगी। और भी बहुत सारे टॉपिक्स हैं जो हमने इस सीरीज़ के अंदर कवर करने हैं, लेकिन आज मैं सिर्फ आपको बताऊंगा किस तरह से आप affiliate content को डिज़ाइन कर सकते हैं। ओके फ्रेंड्स, तो मैं आ चुका हूँ अपनी स्क्रीन के ऊपर और यहाँ पे मेरे पास मेरी एक website का डैशबोर्ड ओपन है। और सबसे पहले हम क्या करेंगे, मैं आऊँगा यहाँ पे प्लगइन्स के अंदर और इंस्टॉल्ड प्लगइन्स। मैंने कुछ प्लगइन्स इंस्टॉल किए हैं। मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि आप अगर हमें फॉलो कर रहे हैं शुरू से इस सीरीज़ को तो आपके पास कुछ प्लगइन्स होना ज़रूरी है। मैंने कुछ दस बारह प्लगइन्स का जिक्र किया था पिछली वीडियोस के अंदर। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो आप यहाँ क्लिक करके वो वीडियो देख सकते हैं जिसके अंदर मैंने प्लगइन्स के बारे में बात किया था और वो तमाम प्लगइन्स आपके पास होने ज़रूरी हैं, तभी आप इस वीडियो को फॉलो करें, क्योंकि इस वीडियो के अंदर उन प्लगइन्स का मैं यूज़ करने वाला हूँ। तो यहाँ पे मैंने कुछ प्लगइन्स लिए हुए हैं, इन सबको मैं सेलेक्ट करता हूँ और एक्टिवेट कर देता हूँ। आपने ये सब इंस्टॉल कर लेना है। प्लगइन्स के अंदर जाएँ ऐड न्यू और ये प्लगइन्स के नाम आपके सामने हैं, ये सर्च करके आप इंस्टॉल कर लें। अदरवाइज़ आप पिछली वीडियो देख सकते हैं। लेकिन अगर आपने पिछली वीडियो नहीं देखनी है, आपने इसी को फॉलो करना है, तो फिर ये एटलीस्ट पाँच प्लगइन्स तो आपके पास लाजमी ही होने चाहिए। I two pros and cons, इसको हम प्रोज कॉन्स बनाने के लिए यूज़ करेंगे। और उसके बाद ये निश टेबल, इससे हम टेबल बनाएंगे। रैंक मैथ तो एसईओ के लिए होता है। इसके ऊपर एक सेपरेट वीडियो मैंने बनाई है एक दो दिन पहले, वो भी आप देख सकते हैं, ऊपर आपको I card में दिख रही होगी, जिसके अंदर हमने इसको सेटअप किया था और पूरी इसकी सेटिंग की थी। और शॉर्ट कोड अल्टीमेट बटन्स वगैरह बनाने के लिए, और ये एक एक्स्ट्रा प्लगइन है। तो ये मैं सबको सेलेक्ट करता हूँ और यहाँ पे आके सिंपली कर देते हैं एक्टिवेट अप्लाई।
जैसे ही अप्लाई किया तो अब ये तमाम प्लगइन्स जो है वो एक्टिवेट हो जाएंगे। ओके, तो सब प्लगइन्स को एक्टिवेट करने के बाद रैंक मैथ मैं फ़िलहाल एक्टिवेट नहीं कर रहा क्योंकि अभी मुझे ये नहीं चाहिए, मेरी ये न्यू साइट है। तो ये तमाम प्लगइन्स आपके पास होने ज़रूरी हैं, आई टू प्रोज कॉन्स टेबल, ये निश टेबल और शॉर्ट कोड अल्टीमेट। अब मैं जाता हूँ यहाँ पे पोस्ट और ऐड न्यू। पोस्ट किस तरह से लिखनी है कंटेंट अगर आप खुद लिख रहे हैं, मतलब दो ऑप्शंस आपके पास होते हैं कंटेंट लिखने के, एफिलिएट कंटेंट कि एक तो आप बाय राइटर हायर कर लें जिसको आप पैसे दें और उससे लिखवाएं कंटेंट, और एक ऑप्शन हमारे पास होता है कि आप खुद लिखें। ऑब्वियसली मैं बिगिनर्स को रिकमेंड करता हूँ वो खुद लिखें ताकि आपको पता चल जाए कि क्या क्या चीज़ें नोट करने वाली होती हैं, ताकि जब राइटर से आप लिखवाएं तो आप उससे बेस्ट कंटेंट ले पाएँ। तो मैं खुद लिखने के बारे में तो मैं आपको अगली वीडियो में बताऊंगा किस तरह से आपने खुद लिखना है और किन किन चीज़ों का ख्याल रखना है, वो सब कुछ हम आगे डिस्कस करेंगे। लेकिन आज मैं बता रहा हूँ आपको कि जब आपका आर्टिकल कंप्लीट हो जाए तो आपने उसको खूबसूरत किस तरह से बनाना है, उसे डिज़ाइन किस तरह से करना है और उसके अंदर बटन वगैरह, प्रोज कॉन्स वगैरह किस तरह से आपने ऐड करने हैं और एक कन्वर्टिंग आर्टिकल आप किस तरह से क्रिएट कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे इसे क्रॉस करता हूँ। और एक और चीज़ आपने याद रखनी है कि आपने गुटनबर्ग एडिटर यूज़ करना है क्योंकि ये बहुत ही बेस्ट है, और अगर आपको नहीं आता तो कोई मसला नहीं है, इसके ऊपर भी मैं एक वीडियो करूँगा या फिर इस वीडियो के अंदर मैं आपको इतना तो बता दूंगा कि आप अपना आर्टिकल डिज़ाइन किस तरह से कर सकते हैं गुटनबर्ग एडिटर के अंदर। अगर आपको चलाना या नहीं भी आता, आप पुराना एडिटर यूज़ कर रहे हैं क्लासिक वाला जिसके अंदर यहाँ पे ऑप्शंस होते हैं, तो भी कोई मसला नहीं है। इस वीडियो के अंदर मैं सब आपको डिटेल में बताऊंगा। यहाँ पे मैंने एक पोस्ट ली और उसे ऐड न्यू किया, मतलब न्यू पोस्ट मैं क्रिएट करना चाह रहा हूँ। और उसके बाद अब हमें आर्टिकल चाहिए, तो आर्टिकल यहाँ अगर मैं डॉक्स के अंदर आता हूँ तो डॉक्स के अंदर मेरे पास यहाँ पे एक आर्टिकल मौजूद है, best camera for skateboarding. ये ऑलरेडी एक वेबसाइट के ऊपर पब्लिश्ड है, तो आप यहाँ पे कॉपी ना करें तो बेहतर होगा। तो मैं इस पूरे को सेलेक्ट ऑल करता हूँ, कंट्रोल सी करता हूँ, मतलब कि कॉपी कर लिया मैंने इसे। और उसके बाद मैं आता हूँ वापस WordPress के अंदर और यहाँ पे नीचे मैं क्लिक करता हूँ यहाँ और कंट्रोल वी कर देता हूँ। अब ये आप समझ लें मेरे राइटर ने मुझे भेजा है, मतलब आर्टिकल ये मेरा कंप्लीट हो चुका है, समझ लें हमने लिख लिया आर्टिकल। लेकिन अभी ये ब्यूटीफुल नहीं है बिल्कुल, इसके अंदर सिंपल टेक्स्ट है और कुछ भी अट्रैक्टिव इसके अंदर हमने अभी कुछ नहीं डाला। तो अब हम इसे अट्रैक्टिव बनाएंगे। तो सबसे पहला काम आपने क्या करना है, आपने हेडिंग्स डिफाइन करनी है। जैसे ही आपके पास आर्टिकल आता है आप खुद लिख लेते हैं या फिर आप अपने राइटर से लिखवाते हैं, तो आपने सबसे पहले हेडिंग्स असाइन करनी होती हैं। तो ये जो हमारा मेन कीवर्ड है best camera for skateboarding, मैं इसे कंट्रोल एक्स करता हूँ, मैंने इसे कट कर लिया, टाइटल में पेस्ट करते हैं। अभी टाइटल भी हम देंगे इसका कि बेस्ट टाइटल कौन सा होगा। अब मैं एक अच्छा सा टाइटल दे देता हूँ यहाँ पे, best camera for skateboarding तो शुरू में आएगा, मतलब टाइटल में हमारा कीवर्ड भी ऐड हो गया। और अब इसके अंदर कुछ वर्ड्स हमने ऐड करने हैं ताकि यूज़र हमें क्लिक करे हमारी वेबसाइट को। तो आपने अपने कीवर्ड को गूगल में सर्च करके देख लेना कि आपने कंपेटिटर्स ने किस तरह से टाइटल लिखा हुआ है, तो उनके टाइटल को देख के आपने उनसे बेहतर टाइटल लिखना है ताकि जब उनके साथ आपकी वेबसाइट शो हो तो क्लिक्स आपको ज़्यादा मिले और यूज़र आपकी वेबसाइट के ऊपर आए। तो मैं यहाँ पे सिर्फ आपको दिखाने के लिए बाइंग गाइड लिख देता हूँ।
अब ये हमारी गाइड है, या फिर इसके आगे मैं 2021 भी लिख देता हूँ। 2021 मैं इस तरह से लिखता हूँ, ये ज़्यादा अट्रैक्टिव लगता है ब्रैकेट्स के अंदर। और अब यहाँ पे नीचे खाली स्पेस को मैं उड़ा देता हूँ। अब ये हमारा आर्टिकल आ चुका है। अब कोशिश करनी है कि जो प्रोडक्ट्स के नाम हो वो एच थ्री में हो, यानी हेडिंग थ्री, और अनबोल्ड कर देते हैं इस तरह से, या फिर बोल्ड हम रहने देते हैं क्योंकि बोल्ड ही अच्छा लग रहा था। तो एच थ्री के अंदर ये तमाम मेरी हेडिंग्स हैं, अगर आपकी नहीं है तो यहाँ पे सेलेक्ट करके आपने एच थ्री कर लेना है। एक तो ये अच्छा लगता है। उसके बाद यहाँ पे प्रोज कॉन्स अब अभी हम बनाएंगे और ये सब कुछ अब सेट है। मेरी हेडिंग्स ऑलरेडी सेट हैं क्योंकि मेरा राइटर जो है वो हेडिंग्स को असाइन करके देता है मुझे आर्टिकल, तो यहाँ पे आके मुझे मैनुअली करने की ज़रूरत नहीं पड़ती। अब हमें फर्स्ट चीज़ क्या करनी है, हमें टेबल क्रिएट करना है। यहाँ पे अगर आप देखें ऊपर तो एक उसने सिंपल टेबल बना के दिया है, यानी सिर्फ कंटेंट्स इसके अंदर। अब मुझे टेबल खुद बनाना है, तो मैं क्या करूँगा, आपको याद होगा पहले मैंने आपको एक प्लगइन बताया निश टेबल। वो निश टेबल प्लगइन हमें हेल्प करेगा टेबल बनाने के लिए। तो मैं यहाँ पे आता हूँ और इसे एंटर करता हूँ, और अब यहाँ पे ऊपर अगर आप राइट साइड में देखें तो import table, niche table plugin को आप जैसे इंस्टॉल करते हैं तो ये बटन आपको शो हो जाता है। अब यहाँ पे बहुत सारे टेबल्स के उन्होंने सैंपल दिए हुए हैं। इस, ये टेबल बहुत ही ब्यूटीफुल है जो कि आपको बहुत ही मशहूर वेबसाइट्स के ऊपर मिलता है, जैसे कि टेन बीट्स है उसके ऊपर ये टेबल आपको मिलता है। लेकिन मैं यहाँ पे सिंपल टेबल बना रहा हूँ, ये वाला, जिसके अंदर सिर्फ टेक्स्ट होता है, इमेजेस नहीं होती। तो यहाँ पे इंपोर्ट और टेम्पलेट आपको बना बनाया मिल जाता है, आपको क्रिएट करने की ज़रूरत नहीं पड़ती। अब हमें क्या करना है, यहाँ पे मैं क्लिक करता हूँ और इसको कॉपी कर लेता हूँ, ये उसने नीचे डाल दिया और यहाँ से डिलीट कर देता हूँ। और अब हम ऊपर आते हैं और ऊपर आने के बाद इस टेबल के ऊपर मैं इसे पेस्ट कर देता हूँ। अब ये टेबल यहाँ पे आ गया। अब हमें क्या करना है, रोज़ एंड कॉलम्स जो यहाँ पे हमारे दिए हुए हैं वो ज़्यादा हैं। तो यहाँ पे अगर आप देखें तो ये पाँच हैं, हमें पाँच नहीं चाहिए, हमें चार चाहिए, जिनके अंदर एक में कैमरा का नाम हम लिखेंगे, एक में ये सेंसर लिखेंगे, एक में फोर के वीडियो है या नहीं है वो लिखेंगे, और एक चेक प्राइस का बटन होगा। तो इनमें से एक को हमें रिमूव करना है। तो एक को रिमूव किस तरह से हम करेंगे, तो रिमूव करने के लिए हम क्लिक करेंगे यहाँ पे, पहले इसमें से रिमूव करना है, फिर इसमें से, फिर इसमें से, फिर इसमें से। तो मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ इस रेंच आइकन पे और यहाँ पे फोर कर देता हूँ कि हमें फोर चाहिए। फोर कर दिया, इस तरह से नीचे आएंगे, इसको भी फोर कर देंगे, और यहाँ नीचे आएंगे, इसको भी फोर, और लास्ट यहाँ पे इसको भी फोर। और अब ये फोर हो चुकी हैं, इन तीन में हमारा कंटेंट और ये लास्ट में बटन आएगा। तो अब ये हमने चार चार कर दिए हैं, यहाँ पे एक बटन होगा और यहाँ हमारा कंटेंट होगा। अब यहाँ बटन डालना है, यहाँ क्लिक करें और लिंक पे क्लिक कर दें, या फिर यहाँ क्लिक करें और यहाँ राइट साइड में आपके पास लिंक है, इस पे क्लिक करें तो ये बटन आ जाएगा। इस तरह से यहाँ पे क्लिक करें और यहाँ आके इस पर क्लिक, बटन बन गया, यहाँ क्लिक करें और इस पर बटन। अब ये बटन हो गया, यहाँ हमारा कंटेंट आएगा। उसके बाद अब हमें इन्हें रेप्लिकेट करना है, मतलब ज़्यादा हमें चाहिए दस, तो मैं इन्हें डुप्लीकेट कर लूँगा। इस पर क्लिक करें, यहाँ क्लिक करें और डुप्लीकेट, ये एक हमारे पास डुप्लीकेट बन गया। और इस तरह से सेम आप कर देंगे ज़्यादा सारे, मतलब यहाँ पे अभी बन गया एक दो तीन चार, और चार बन गया तो अभी हमें छः और चाहिए। तो मैं यहाँ पे आता हूँ, डुप्लीकेट का शॉर्टकट है कंट्रोल शिफ्ट डी, तो सिर्फ अगर आप यहाँ पे क्लिक करें और कंट्रोल शिफ्ट डी प्रेस करें तो डुप्लीकेट हो गया। अभी कितने हो गए, पाँच, तो मैं दस बना लूँगा। तो मैंने दस यहाँ पे बना लिए हैं। अब हमारा कंटेंट इसमें आ सकता है। तो अब आपने क्या करना है, यहाँ पे लिख देना है कैमरा, और यहाँ पे लिख देना है सेंसर, और यहाँ पे लिख देना है आपने फोर के वीडियो। आपका जो कंटेंट होगा वो आपने डालना, मैं सिर्फ आपको समझाने के लिए कि टेबल बनेगा कैसे वो बता रहा हूँ। और उसके बाद यहाँ पे आपने लिख देना है प्राइस, प्राइस के आगे हमारे ये बटन्स होंगे। अब इसके ऊपर क्लिक करें और यहाँ लिख दें चेक प्राइस, चेक प्राइस, और इसको कॉपी कर लें, सब में आके ये आप पेस्ट कर लें कि सब बटन्स के अंदर चेक प्राइस होगा। और इस तरह से मैंने ये चेक प्राइस सब में डाल दिया। उसके बाद इस तरह से आपने कंटेंट कॉपी करना है, जो भी आपके राइटर का होगा या जो आप खुद लिखेंगे वो आपने यहाँ पे पेस्ट करते जाना है। जैसे मैंने ये पहला पेस्ट कर दिया, उसके बाद ये पेस्ट कर दिया। ऑब्वियसली टेबल बनाने में थोड़ी मेहनत लगती है, लेकिन ये बहुत ही ज़रूरी होता है, इससे बहुत कन्वर्जन मिलता है आपको, ये भी आपने याद रखना है। बहुत सारे प्रोज़ जो हैं वो कहते हैं कि जब हम टेबल ऐड करते हैं अपने कंटेंट के अंदर तो कन्वर्ट होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं कस्टमर के, क्योंकि यहीं से अगर उसे कोई प्रोडक्ट पसंद आती है तो चेक प्राइस कर लेता है और फिर कुकीज़ की मदद से वो जब कोई भी चीज़ परचेज़ करता है तो हमें कमीशन मिलता है अमेज़ोन से की तरफ से। तो ये काफ़ी अच्छा होता है, इसलिए मैं सिंपल टेबल करता हूँ, लेकिन अगर आप पिक्चर्स वाला भी करेंगे तो भी कोई हर्ज नहीं है, आप कर सकते हैं। तो मैंने ये एक डाल के आपको दिखा दिया, आपने ये तमाम डाल लेने, क्योंकि मैं भी नहीं डाल रहा क्योंकि वीडियो ज़्यादा लंबी हो जाएगी फिर। और अब मैं बताता हूँ यहाँ पे लिंक कैसे डालना है। यहाँ क्लिक करें और यहाँ राइट साइड में देखें बटन यूआरएल, तो बटन यूआरएल जैसे मैं दे देता हूँ अमेज़न डॉट कॉम, तो ये अमेज़ोन के ऊपर जाएगा। बाद में हम देखेंगे H T T P S colon forward slash दो मार और W W W dot Amazon dot com. मैंने यहाँ पे अमेज़ोन का यू आर एल लिख दिया और बस टेबल हमारा रेडी हो गया। इस तरह से आपने ये तमाम फिल कर लेने अपने डेटा के साथ और टेबल आपका हो जाएगा। और ये कम्प्लीटली रिस्पॉन्सिव है। एक प्लगइन होता है टेबल प्रेस, वो मैं इसलिए नहीं रिकमेंड कर रहा क्योंकि वो रिस्पॉन्सिव नहीं है और उसके लिए आपको अलग से कोड वगैरह करना पड़ता है, तब आपको रिस्पॉन्सिव रिजल्ट्स देता है। लेकिन यहाँ पे ये ऑटोमेटिकली रिस्पॉन्सिव कर देगा हर डिवाइस के लिए। तो यहाँ टेबल हमारा बन गया। अब इस टेबल को कर दें यहाँ से डिलीट, रिमूव ब्लॉक। अब ये प्रोडक्ट। उसके बाद नेक्स्ट स्टेप आता है, हमने टेबल बना लिया, हेडिंग्स भी हमारी असाइन हो गए। उसके बाद आता है हमारे पास प्रोज कॉन्स। प्रोज कॉन्स किस तरह से ऐड करेंगे? अब ये आर्टिकल हमारे पास है, ये वाले प्रोज कॉन्स हमने अच्छे तरीके से डालने हैं I two pros and cons की मदद से। तो मैं यहाँ पे ऊपर आता हूँ प्रीव्यू और प्रीव्यू न्यू टैब। मैं न्यू टैब के अंदर इसी आर्टिकल को प्रीव्यू करता हूँ और न्यू टैब के अंदर आते हैं और यहाँ पे नीचे आते हैं, देखें टेबल बन चुका है और यहाँ नीचे आए तो अब ये प्रोज कॉन्स हैं, इन्हें हमें एक शेप देनी है ताकि ये ब्यूटीफुल लगें। तो यहाँ पे मैं वापस आऊँगा ऊपर क्लिक करके और इन सब को रिमूव कर देता हूँ। यहाँ पे ये रिमूव कर दिया, एंटर प्रेस करता हूँ, यहाँ खाली जगह मुझे मिल गई। उसके बाद मैं क्लिक करता हूँ यहाँ प्लस के आइकन पे और यहाँ I two pros and cons का एक बटन मेरे पास आ गया। ये आप जब प्लगइन इंस्टॉल करेंगे तभी आएगा, अदरवाइज़ नहीं आएगा। एक और चीज़ हमने करनी है कि इस प्लगइन की थोड़ी सेटिंग करनी है, वो हमने अभी तक नहीं की। तो मैं WordPress के अंदर जाता हूँ और यहाँ पे खोल लेते हैं और यहाँ नीचे I two pros and cons का ऑप्शन आपको दिख रहा है, इस पर क्लिक करें और यहाँ मेन में तो आपको कुछ नहीं करना, आप आ जाएँ हेडिंग्स के अंदर। हेडिंग्स के अंदर आते हैं तो यहाँ पे नीचे आपने यहाँ पे क्लिक करके दे देना टिक के प्रोज़ का जो आइकन होगा वो टिक का निशान होगा और यहाँ पे कॉन्स का आइकन होगा वो बैन का निशान होगा। तो यहाँ क्लिक कर दें और उसके बाद नीचे सेव कर लें। उसके बाद आपने क्या करना है, यहाँ पे आ जाना है आइकॉन के अंदर। आइकॉन के अंदर भी आपने यहाँ पे टिक कर लेना है और यहाँ पे बैन कर लेना है और यहाँ पे सेव कर लेना है। अब यही कुछ सेटिंग्स हमने करनी थी I two pros and cons की। ये मैं पिछली वीडियोस के अंदर बता चुका हूँ जिसमें मैंने प्लगइन्स को सेटअप किया था। तो यहाँ पर मैं इसको बंद करता हूँ और हम आ जाते हैं अपने पोस्ट के ऊपर। अब पोस्ट के अंदर हमें ऐड करना है तो मैं एक बार इसे सेव ड्राफ्ट कर देता हूँ और ये आर्टिकल हमारा सेव हो जाएगा ड्राफ्ट के अंदर। एक बार रिफ़्रेश कर लें ताकि जो हमने I two pros and cons की सेटिंग्स की हैं वो यहाँ पे अपडेट हो जाएं। तो अब मैं नीचे आता हूँ और यहाँ फर्स्ट के हम प्रोज एंड कॉन्स ऐड कर रहे थे, तो यहाँ पे क्लिक करना है आपने, यहाँ पे प्लस पे क्लिक करना है और I two pros and cons ये आ गया एंटर प्रोज एंड कॉन्स। देखें ये प्लगइन इतना कमाल का, आपको कुछ यहाँ पे कोड वगैरह करने की ज़रूरत नहीं पड़ती और डायरेक्ट आपको ये टेम्पलेट बना के दे देता है। उसके बाद ये जो एडिटर मैं यूज़ कर रहा हूँ गुटनबर्ग एडिटर, अगर आप पुराना यूज़ करें तो उसमें इस तरह से नहीं होगा और ना ही आपको ये प्रीव्यू देगा, आपको कोड दिखाई देगा जो कि बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता। तो ये गुटनबर्ग इसलिए डिज़ाइन किया गया है ताकि आपके एडिटर के अंदर ही आपको आपकी पोस्ट का रियल टाइम प्रीव्यू मिले कि जैसी पोस्ट आपकी आपके यूज़र को दिखेगी वैसी ही आपको यहाँ पे दिख रही है। तो ये काफ़ी अच्छा होता है ताकि हम जज कर सकें कि ये यूज़र को अच्छा लगेगा या नहीं। तो मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ एंटर प्रोज एंड कॉन्स, ये यहाँ पे हमने प्रोज डालना है, यहाँ पे कॉन्स। अब जो हमने न्यू टैब के अंदर ओपन की थी पोस्ट, उसमें से मैं यहाँ पे प्रोज को कॉपी करूँगा, वापस आऊँगा और उसके बाद यहाँ पे आके पेस्ट कर दूँगा।
यहाँ पे कुछ मिस्टेक्स हैं, उनको करेक्ट करते हैं। ग्रामरली आप इंस्टॉल कर लें एक्सटेंशन, सिंपली गूगल करेंगे ग्रामरली क्रोम एक्सटेंशन तो आपको मिल जाएगी। उसके बाद मैं वापस जाता हूँ ऊपर यहाँ, और यहाँ से कॉन को कॉपी करते हैं एक, और वापस आते हैं यहाँ अपने एडिटर के अंदर। उसके बाद यहाँ पे आके मैं सिंपली दोबारा पेस्ट कर दूँगा। अब इसे बंद करें तो यहाँ पे प्रोज कॉन्स आपके रेडी हो गए। तो ये सिंपल सा काम आपने करना है। ये इतना आसान जो प्रोज कॉन्स हमारा बना है ये गुटनबर्ग एडिटर के अंदर बना है। क्लासिक एडिटर के अंदर आपको काफ़ी मेहनत करनी पड़ती है और कोड्स के अंदर बहुत वहाँ पे खिचड़ी पकी हुई होती है और उसके अंदर आपने डालने होते हैं प्रोज एंड कॉन्स। तो अगर आप ये एडिटर यूज़ करेंगे तो बहुत ईजी हो जाता है ये। तो अब प्रोज एंड कॉन्स भी हमने डाल लिए। सेम तरीके से आपने हर प्रोडक्ट के इस तरह से प्रोज एंड कॉन्स यहाँ पे डाल लेने। मैं सब नहीं डाल रहा ताकि वीडियो ज़्यादा लंबी ना हो जाए और आप बोर ना हो जाएँ। तो मैं यहाँ पे सिंपल चीज़ें आपको बता रहा हूँ। टेबल हमने ऐड कर दिया, प्रोज एंड कॉन्स। अब यहाँ पे आर्टिकल तो सेट हो चुका है, लेकिन एक चीज़ रहती है पिक्चर। हर आर्टिकल के अंदर पिक्चर एक होनी चाहिए ताकि यूज़र देख सके कि प्रोडक्ट एक्चुअली है किस टाइप की, किस तरह की दिखती है। तो अब पिक्चर के लिए मैं आ जाता हूँ इलस्ट्रेटर के अंदर। जैसे मैं पहले आपको कहता हूँ कि आपके पास ग्राफिक डिज़ाइन के कुछ स्किल्स होने चाहिए ताकि आप अपनी वेबसाइट के लिए इमेजेस डिज़ाइन कर सकें। तो मैं यहाँ पे एक मैंने टेम्पलेट सा बना के रखा हुआ है। जैसे यहाँ पे अगर आप देखें तो इसके अंदर मैंने एक छोटा सा आर्ट बोर्ड लिया, यहाँ पे लिखा है व्यू ऑन अमेज़न एक अच्छे से फॉन्ट के अंदर, और यहाँ मैंने खाली जगह छोड़ी है। तो मैं यहाँ पे अपनी पिक्चर को जो है वो पेस्ट करूँगा। जैसे यहाँ पे कैनन एस एल आर कैमरा है यहाँ यहाँ पे हमारे पास, तो इसको मैं फॉर एग्जांपल यहाँ पे आता हूँ और अमेज़ोन के ऊपर सर्च करता हूँ। ये मैं क्योंकि अभी सऊदी अरेबिया के अंदर हूँ तो ये अमेज़न डॉट एस ए को ओपन कर रहा है। इसी को कर लेते हैं। आपने अपनी अमेज़ोन खोल लेनी है, यानी अमेज़न डॉट कॉम, क्योंकि ऑब्वियसली हम यू एस के अंदर टारगेट कर रहे हैं तो आपका उसका अफिलिएट अकाउंट होगा। यहाँ पे नीचे आके मैं एक कैमरा ओपन कर लेता हूँ और इस कैमरे की पिक्चर मैं यहाँ पे क्लिक कर करता हूँ और यहाँ पे राइट क्लिक करके कॉपी इमेज इलस्ट्रेटर के अंदर आते हैं, यहाँ पे पेस्ट, और मैं इसे छोटा कर लेता हूँ यहाँ। अब ये देखें एक अच्छा सा हमारा इमेज रेडी हो गया और जब यूज़र इसके ऊपर क्लिक करेगा तो हमारे एफिलिएट लिंक के ऊपर चला जाएगा और हमें उससे कमीशन मिलेगा। तो मैं यहाँ पे कंट्रोल ऑल्ट शिफ्ट एस करके इस इमेज को सेव करता हूँ अपने यहाँ पे डेस्कटॉप के अंदर और यहाँ इसे वन दे देता हूँ नाम, एंटर करते हैं, सेव हो गया। ये टेम्पलेट मैंने बना के रखा हुआ है, मैं पिक्चर इसके अंदर बस डालता हूँ और उसे एक्सपोर्ट कर लेता हूँ। अब यहाँ अगर मैं आ जाऊँ वापस अपने इस पोस्ट के ऊपर, यहाँ पे एडिटर के अंदर, अब यहाँ पे आके मैं एंटर करता हूँ और अब यहाँ पे मुझे एक इमेज चाहिए। इमेज करने के लिए मैं यहाँ पे एंटर किया और यहाँ पे ऊपर प्लस के ऊपर क्लिक करें और मैं आ जाता हूँ इमेज के ऊपर, I M A G. Image का आपके पास एक ब्लॉक मिलता है, ये ब्लॉक आपने यहाँ पे डालना है या फिर सिंपली आप क्लिक भी कर देंगे तो आ जाएगा। यहाँ पे ब्लॉक आ गया, अपलोड।
अपलोड करने के बाद यहाँ मेरे पास एक इमेज आ चुकी है मेरी, ये जो मैंने एक्सपोर्ट किया इसको क्लिक करके ओपन कर लें। साइज़ इसका मैंने डिफ़ाइन किया हुआ है इलस्ट्रेटर के अंदर, तो ये मुझे परफेक्ट साइज़ देता है। अब इसके अंदर लिंक डालना है ताकि यहाँ इमेज के ऊपर कोई भी क्लिक करे या फिर यहाँ क्लिक करे तो हमारी प्रोडक्ट के ऊपर चले जाए। मैं यहाँ पे आता हूँ और आपने अपना एफिलिएट लिंक लेना है, जैसे कि मैं यहाँ पे इस नॉर्मल लिंक को कॉपी कर देता हूँ। आपका यहाँ पे साइट स्वाइप आ रहा होगा, उसका लिंक आपने लेना है और साइट स्वाइप के लिंक को आपने यहाँ पे आके इंसर्ट लिंक पेस्ट कर देना है, एंटर करें, यहाँ क्लिक करें और open link in new tab, ताकि जब इस पे क्लिक करें तो न्यू टैब के अंदर प्रोडक्ट ओपन हो जाए और उसे परचेज़ कर ले, ना कि हमारा आर्टिकल ही बंद हो जाए। तो सेम टैब में ओपन होगा तो हमारा आर्टिकल बंद हो जाएगा और हमारी वेबसाइट से यूज़र चला जाएगा। तो हमने इसे न्यू टैब के अंदर ओपन करना है। ओके, तो लिंक हमने डाल दिया, इसे क्लिक करें, यहाँ अलाइनमेंट, अलाइन राइट और ये हो गई। इस तरह से तमाम प्रोडक्ट्स की पिक्चर्स आपने ऐड कर लेनी है और सिंपली कर दें यहाँ पे सेव ड्राफ्ट। अब हम आते हैं जी यहाँ पे अपने आर्टिकल के अंदर और मैं ये F5 से रिफ़्रेश करता हूँ और अब देखें हमारे आर्टिकल की लुक काफ़ी अच्छी हो गई। ऊपर टाइटल है, यहाँ पे नीचे इस तरह से टेबल आ रहा है, उसके बाद ये फर्स्ट प्रोडक्ट हमारी रिव्यू हो रही है और यहाँ हमारी इस इमेज के ऊपर कोई क्लिक करता है तो आप देखें न्यू टैब के अंदर अमेज़ॉन में ये प्रोडक्ट ओपन हो चुका है और यूज़र परचेज़ कर सकता है। तो मैं इसे बंद करता हूँ और उसके बाद नीचे आते हैं। अब यहाँ पे प्रोज एंड कॉन्स दिख रहे हैं। अब एक चीज़ हमारी रहती है बटन, कि बटन आपने नीचे किस तरह से ऐड करना है, तो वो मैं जल्दी से आपको बताता हूँ। इसको मैं यहाँ पे वापस आता हूँ एडिटर के अंदर और प्रोज एंड कॉन्स के नीचे यहाँ पे बटन होना चाहिए। तो मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ और मैं यहाँ पे सर्च करता हूँ शॉर्ट कोड, यानी शॉर्ट कोड अल्टीमेट जो हमने प्लगइन इंस्टॉल किया था वो आपने इंस्टॉल किया होगा तो ये शॉर्ट कोड यहाँ पे आएगा, अदरवाइज़ नहीं आएगा। तो यहाँ क्लिक कर लें, यहाँ पे शॉर्ट कोड अब हमने डालना है। तो मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ इंसर्ट शॉर्ट कोड और यहाँ पे बटन, और बटन हम यहाँ पे बटन का लिंक क्या होगा, तो लिंक हम वही प्रोडक्ट का लिंक दे देते हैं या जो भी हमारा लिंक था यही था अमेज़ॉन का लिंक। उसके बाद open link in new tab, उसके बाद कलर हमारा हो जाएगा जी ये इस तरह का अमेज़ॉन का जो एक कलर होता है वही हम डालेंगे, वही अच्छा लगता है। उसके बाद नीचे आते हैं, साइज़ इसका मैं यहाँ से कर देता हूँ सेवन और फ्लूइड इसे नहीं करना, सेंटर्ड करना है ताकि सेंटर में आए। और उसके बाद नीचे आ जाएं और नीचे आने के बाद बटन टेक्स्ट क्या होगा, चेक प्राइस ऑन अमेज़ॉन। तो मैं यहाँ पे लिख दूंगा चेक प्राइस ऑन अमेज़ॉन और यहाँ पे करते हैं लाइव प्रीव्यू। लाइव प्रीव्यू किया तो इस तरह से हमारा बटन शो होगा। तो ये काफ़ी अच्छा बटन बन गया हमारा। यहाँ पे मिस्टेक थी वो क्लियर की और यहाँ पे insert short code, insert short code किया तो यहाँ पे अब बटन हमारा बन चुका है। बटन के नीचे एक हम लाइन दे देते हैं ताकि अच्छा लगे और ये सेपरेट लगे टाइटल से। यहाँ आके एंटर करते हैं, यहाँ क्लिक करते हैं और यहाँ आके मैं प्लस पे क्लिक करता हूँ और यहाँ पे लिखता हूँ लाइन।
लाइन लिखेंगे तो एक सेपरेटर आ जाता है, वो यहाँ पे डाल देते हैं। अब सेपरेटर इसके अंदर आ गया। ये आपने सब में कर लेना है। प्रोडक्ट टू के अंदर भी आपने ये बटन और प्रोज कॉन्स दे देना और उसका लिंक दे देना है, और हर बटन का अपना एक लिंक होगा। तो आपने बेशक आप चाहें तो यहाँ इसको कॉपी करें और इसको कॉपी करने के बाद नीचे आ जाएं और यहाँ सेकंड प्रोडक्ट में भी पेस्ट कर लें, थर्ड प्रोडक्ट में भी। जस्ट आप हर प्रोडक्ट का यहाँ पे लिंक चेंज कर लें, अपना दूसरी प्रोडक्ट का एफिलिएट लिंक डाल लें, फिर तीसरी का, चौथी का, इस तरह से एक्सचेंज कर लें आप लिंक्स। तो मैं एक ही डाल के आपको दिखा रहा हूँ और यहाँ पे आपने सेपरेटर भी डाल देना, ये अच्छा लगता है। सेपरेटर नहीं डालेंगे तो ये बटन और ये टाइटल दूसरी का ये मिल जाएगा, तो सेपरेटर डालेंगे तो एक सेपरेशन आ जाएगी उसके अंदर। अब दोबारा से करते हैं सेव ड्राफ्ट और उसके बाद मैं यहाँ पे फ्रंट एंड पे जाके रिफ़्रेश करता हूँ। रिफ़्रेश जैसे ही किया तो बटन आ चुका है और यहाँ पे एक लाइन, ये लाइन बहुत ही ब्यूटीफुल लगती है। बटन के बाद थोड़ा सा गैप होता है, लाइन होती है और फिर दूसरी प्रोडक्ट शुरू होती है, तो ये काफ़ी अच्छा है। बटन के ऊपर भी क्लिक करेंगे तो ये हमारी प्रोडक्ट ओपन हो गई है। तो दो जगह पे हमने कॉल टू एक्शन बटन दे दिया, एक यहाँ पे और एक यहाँ पे इमेज में। इमेज पे भी क्लिक करेंगे तो ये चीज़ें होती हैं जो आपने Amazon affiliate article को खूबसूरत बनाती हैं और आपको कन्वर्जन ज़्यादा से ज़्यादा मिलता है। अब ये एक सिंपल सी इमेज है, आप अगर ग्राफिक डिज़ाइनर या आपके पास कुछ स्किल्स हैं या कैनवा के ऊपर आप बनाना चाहें तो कोई भी एक अच्छी सी इमेज बना सकते हैं। मैं अपनी हर वेबसाइट के ऊपर ऐसी इमेज यूज़ करता हूँ। तो यहाँ पे ये एक इमेज है और इस तरह से ये प्रोज कॉन्स और बटन, ये सब चीज़ें आप अगर हर पूरे इस आर्टिकल के अंदर डाल देंगे तो बहुत ही ये ब्यूटीफुल हो जाएगा। तो यही चीज़ें होती हैं जो हम affiliate article के अंदर कवर करते हैं। तो अगर आपका इससे रिलेटेड कोई क्वेश्चन है तो आप नीचे कमेंट कर सकते हैं और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। Thank you.